कंटेंट तो हमारा रेडी हो जाता है, हमें पता है कि बुक कैसे पढ़नी है, बुक हमने पढ़ भी ली है सर, बट सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि आखिर आंसर को लिखे कैसे। आपका आंसर कभी भी इस तीन चीजों को कवर करेगा, क्या? Introduction, main body, conclusion. Sir इसी स्टैंडर्ड फॉर्मेट का इस्तेमाल करना है, वर्ड लिमिट पे स्टिक करिए, स्टोरी मत लिखिए। Do not write lengthy paragraphs, write in points, label key points. Hello my dear class 11th and 12th lovely students, कैसे हैं आप सभी लोग? I am Sameer Tripathi और हिस्ट्री एडुकेटर, एंड आज ये वीडियो मैं बना रहा हूं क्योंकि काफी वक्त से आप लोग पूछ रहे थे कि सर हम लोग एग्जाम में आंसर राइटिंग आखिर कैसे करें। देखो कंटेंट तो हमारा रेडी हो जाता है, हमें पता है कि बुक कैसे पढ़नी है, बुक हमने पढ़ भी ली है सर, बट सबसे बड़ी दिक्कत आती है जहां पर सवाल आकर फंस जाता है कि आखिर आंसर को लिखे कैसे, दैट एक्सप्रेशन पार्ट वो कैसे करे ताकि एग्जाम में अच्छे मार्क्स आए। कई बार हमारे अंदर ये सवाल होता है कि सर क्वेश्चन आया, हमने उसका आंसर भी लिखा और हमने अपनी तरफ से तो अपना बेस्ट दिया, बट फिर भी पता नहीं क्या चीजें मिस हो गई जो हमारे मार्क्स डिडक्ट हो गए। So today this video is all about that thing कि भाई how to write answers, ये सबसे बड़ा सवाल है। एंड ट्रस्ट मी, अगर ये आंसर राइटिंग आपने यहां पर सीख ली, it is gonna help you throughout the life. आपको आपके कॉलेज में जाकर भी हेल्प करेगी, आप अगर किसी, uh, you know, uh, civil services के एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको हेल्प करेगी, because this is the standard answer writing format जो हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। सो प्लीज अच्छे से ध्यान से समझ लीजिएगा आंसर कैसे लिखने हैं। मैंने दो क्वेश्चन लिए हुए हैं, बस एक आपको बेसिक आइडिया लग जाएगा कि आखिर आंसर कैसे लिखते हैं, एंड उसके बाद आप अपनी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस को कर सकते हैं। So let us start with a question directly. ये class 12th का एक क्वेश्चन है। Write a note on the weight system of Harappan civilization. Say for example ये क्वेश्चन आ रहा है हमारे पास 3 मार्क्स के लिए। कितने मार्क्स के लिए सर? ये क्वेश्चन हमारे पास आ रहा है 3 मार्क्स के लिए। क्या क्वेश्चन आ रहा है कि भाई आपको क्या करना है, आपको लिखना है आंसर वेट सिस्टम के ऊपर, हड़प्पन सिविलाइजेशन के वेट सिस्टम के ऊपर, राइट। आपको क्या करना है, हड़प्पन सिविलाइजेशन के वेट सिस्टम के ऊपर आंसर लिखना है, राइट सर। अब जब भी कभी आप आंसर लिख रहे होते हैं 3 मार्क्स के लिए, ठीक है, जब भी कभी आप आंसर लिख रहे होते हैं आपको क्या करना है, आंसर लिखते टाइम, आंसर लिखते टाइम आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको स्टैंडर्ड आंसर राइटिंग फॉर्मेट के हिसाब से आंसर को 3 पार्ट्स में डिवाइड करना है। कौन से 3 पार्ट्स, ध्यान से सुनना, कौन से 3 पार्ट्स? देखो सर, सबसे पहला होगा इंट्रोडक्शन का पार्ट, दूसरा होगा, दूसरा होगा सर मेन बॉडी, और तीसरा होगा कंक्लूजन।
आपका आंसर कभी भी इस तीन चीजों को कवर करेगा। क्या? इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी, कंक्लूजन। मैं समझाता हूं कैसे, फिर आगे बढ़ते हैं। सपोज हमारा क्वेश्चन आया थ्री मार्क्स के लिए, ठीक है, थ्री मार्क्स के लिए सवाल आया कि भाई write a note on the weight system of Harappan civilization. कितने मार्क्स का है? तीन मार्क्स का, तो वर्ड लिमिट पे भी स्टिक करना है। ओके सर, इस आंसर को कैसे हम सॉल्व करेंगे? मैंने क्या बताया, सबसे पहले हमें आंसर लिखना शुरू करना है इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन में आप क्या लिखेंगे? तो व्हाट यू विल डू, आप इस क्वेश्चन को देखेंगे और एनालाइज करेंगे कि इसका कीवर्ड क्या है, what is the keyword of this question. जैसे write a note on the weight system of Harappan civilization, आपको क्या लगता है इसमें कीवर्ड क्या होगा? मतलब मेन चीज क्या है जिसके इर्द गिर्द ये सवाल पूछा जा रहा है? कुछ लोग बोलेंगे सर वेट सिस्टम, कुछ लोग बोलेंगे हड़प्पन सिविलाइजेशन। इसका कीवर्ड है हड़प्पन सिविलाइजेशन, क्योंकि वेट सिस्टम किसका पूछा जा रहा है? हड़प्पन सिविलाइजेशन का। आप क्या करेंगे, आप अपने इंट्रोडक्शन में अपने इंट्रोडक्शन में इंट्रोड्यूस करेंगे कि हड़प्पन सिविलाइजेशन क्या था। You will introduce your answer with Harappan civilization. थोड़ा सा बैकग्राउंड दे देंगे, बिकॉज ये क्वेश्चन तीन मार्क का है। आप यहां पर केवल एक या दो लाइन लिखेंगे, वन और टू लाइंस, कि भाई Harappan civilization is the ancient civilization of India और इसका टाइम पीरियड ये ये है एंड ये पहली अर्बन सिविलाइजेशन भारत के अंदर मानी जाती है। That's it, you have introduced your answer. Now next is main body. हमसे क्या पूछा गया है? मेन बॉडी। अब मेन बॉडी में आपको क्या करना है? क्वेश्चन की डिमांड फुलफिल करनी है। वो किसके बारे में पूछ रहे हैं? हड़प्पन हड़प्पन सिविलाइजेशन तो हमने बता दिया। अब हमें बताना है अबाउट वेट सिस्टम, जो क्वेश्चन का मेन पॉइंट है, वेट सिस्टम के बारे में वो पूछ रहे हैं। नाउ आप यहां पर लिखेंगे कि there were many advanced feature in Harappan civilization, weight system was one of them. क्या था वेट सिस्टम? अब यहां पे आप, बिकॉज ये तीन मार्क का क्वेश्चन है, अब वेट सिस्टम के लिए तीन पॉइंट लिखेंगे, वन टू थ्री। क्या है वेट सिस्टम के? सर यहाँ पे कई सारे आपको वेट्स मिले हैं जो कि क्यूबिकल शेप के होते थे, और भी शेप होते थे बट क्यूबिकल सबसे ज्यादा। ये आ, एक स्टोन के बने होते थे जो कहलाते थे शर्ट। और तीसरा पॉइंट क्या होगा कि सर जो लोअर वेट्स थे वो बाइनरी थे और जो हायर वेट्स थे वो डेसिमल सिस्टम में थे, राइट। एंड दीज वेट्स, ठीक है sir, these weights were used by Harappans और लार्ज स्केल में हमें मिले हैं, ठीक है सर। ये हमने क्या कर दी? मेन बॉडी। अब किस पे आ गए हम? कंक्लूजन पे। अब कंक्लूजन पे क्या लिखना है? कंक्लूजन में आपको बेसिकली कंक्लूड करना है कि इसका मेन मोटिव क्या था। तो what you will do, you will tell in short two three lines कि भाई ये जो वेट सिस्टम था, it might have allowed Harappans to do long distance trade. Long distance trade को इस वेट सिस्टम ने बहुत ज्यादा फैसिलिटेट किया था। आपने यहां पर टू लाइंस लिख दी। मेरी बात समझे? क्या हुआ टोटल सर आपका हुआ दो लाइन यहां पर इंट्रोडक्शन में, तीन पॉइंट्स यहां पर और यहां। क्या किया हमने? हमने पहले कीवर्ड को उठाया। कीवर्ड को हमेशा पहचानना बहुत जरूरी है। कीवर्ड का मतलब क्या होगा कि ये किस कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ है, कॉन्सेप्ट, मेन कॉन्सेप्ट क्या है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंडर आता है ना वेट सिस्टम। आप इंडस वैली सिविलाइजेशन को इंट्रोडक्शन में समझाएंगे। मेन बॉडी में आप समझाएंगे वेट सिस्टम के बारे में, आप जो क्वेश्चन की डिमांड है उसको फुलफिल करेंगे, और कंक्लूजन में कि कैसे ये इंपॉर्टेंट था।
Now just look at this. अब आप यहां पे समझेंगे इंट्रोडक्शन में आपको क्या करना है, introduce the main theme, keyword को खोजिए और उसको इंट्रोड्यूस कर दीजिए। Main body, demand of the question, कि भाई क्वेश्चन की डिमांड क्या है वो फुलफिल करनी है। और कंक्लूजन में your opinion in short. Your opinion का मतलब क्या हुआ कि ऐसा अपना कोई ओपिनियन नहीं देना है, बट आपने को क्या सीखा इस चीज से, आपको क्या लगा कि इस चीज का क्या फायदा था, what are the benefits of this thing या what are the outcomes of this thing, right. Maybe it may be outcomes, impact, इस, इस पर्टिकुलर चीज का आउटकम क्या हुआ, इंपैक्ट क्या हुआ, यूसेज क्या हुआ, राइट। इन सब चीजों के बारे में लिखना है कि भाई आपको क्या लगता है वेट सिस्टम होने से क्या फायदा था, वो आपने लिख दिया, आपका ओपिनियन वहां पर आपने पुट अप कर दिया। वेरी सिंपल, ये हो गया तीन मार्क्स के लिए, राइट। अब यहीं पे अगर पांच मार्क्स के लिए आएगा तो आप क्या करेंगे, if the same question is coming up for five marks, आप मेन बॉडी में पांच पॉइंट्स लिख देंगे। If the same question is coming up for eight marks, आप क्या करेंगे, मेन बॉडी में आठ पॉइंट्स लिख देंगे। वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। जैसे अब एक एग्जांपल मैं देता हूं एट मार्क्स के लिए। Suppose this is a question for eight marks, ठीक है, this is a question for eight marks. The most unique feature of the Harappan civilization was the development of urban centers. Explain. Again keyword क्या है, द हरप्पन सिविलाइजेशन। आपने क्या किया, अपना आंसर लिखना शुरू किया। सबसे पहले आपने इंट्रोड्यूस किया क्वेश्चन को। आप चाहें तो ये ऐसा मेंशन करना जरूरी नहीं, मैं बस बता रहा हूं, ये इंट्रोडक्शन लिखना जरूरी नहीं, आपने इंट्रोड्यूस किया अपने क्वेश्चन को। अब यहां पे चूंकि आठ मार्क्स का क्वेश्चन है, मिनिमम थ्री टू फोर लाइंस आपको लिखनी है। थ्री टू फोर लाइंस इंट्रोडक्शन में कि भाई Indus Valley civilization again is the ancient civilization of India, it flourished in the north western part of India, India के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में फ्लरिश हुआ between 2600 to 1900 BC, which is known as the matured phase of Indus Valley civilization. ज्यादा हो रहा है तो आपको क्या करना है, एक इंडिया का रफ मैप बना दीजिए, इंडिया का रफ मैप बना दीजिए और बता दीजिए कि this was the area where Indus Valley civilization it flourished, right. आपने तीन या चार लाइन में इंट्रोडक्शन दिया। फिर हम आएंगे मेन बॉडी पर। अब मेन बॉडी पे बच्चा उन्होंने क्या पूछा हमसे, अर्बन सेंटर्स का डेवलपमेंट, क्योंकि ये पहला अर्बनाइजेशन है। आप कैसे शुरू करेंगे कि Indus Valley civilization is considered as the first urbanization in India, पहला शहरीकरण माना जाता है। क्यों? There were many urban features. कैसे शुरू करेंगे आप? टाउन प्लानिंग से। अब आपको क्या करना है, यहां पर आठ पॉइंट्स लिखने हैं कि पहली चीज टाउन्स वर प्लान्ड, सिटेडल और अपर टाउन लिख दिया। सिटेडल और अपर टाउन लिखते हुए आप इमेज भी बना के बता सकते हैं। दूसरा सर आपने बता दिया सिटेडल में क्या क्या था सर, ग्रेनरी और ये सारी चीजें। फिर आपने क्या बता दिया सर, लोअर टाउन में रेसिडेंशियल इलाका था सर, बेक्ड ब्रिक्स का इस्तेमाल हो रहा था। उसके अलावा सर वहां पर प्रॉपर हमें स्ट्रीट्स देखने को मिल रही हैं, ड्रेनेज सिस्टम देखने को मिल रहे हैं, वॉशरूम्स देखने को मिल रहे हैं, हर एक चीज प्रॉपरली प्लान्ड है, मतलब एवरीथिंग इज प्रॉपरली प्लान्ड। आपने सारे अर्बन फीचर्स लिखे, अर्बन सेंटर्स लिख दिए, सारे फीचर्स कितने, आठ पॉइंट्स में। पॉइंट्स याद रखना, आठ मार्क्स के लिए आठ पॉइंट्स आपने लिख दिए, राइट सर। अब क्या करना है, लास्ट में आपको कंक्लूजन लिखना है। लास्ट में आपको क्या करना है, कंक्लूजन। जैसे मैं यहां पर आठ पॉइंट्स आपको लिखकर बता देता हूं, पॉइंट वाइज ही लिखना है आंसर। जैसे मैं बताऊं citadel and lower town, citadel को एक्सप्लेन कर दीजिए क्या क्या है, कौन कौन सी बिल्डिंग्स है सिटेडल में। लोअर टाउन बता दीजिए कि ये रेसिडेंशियल इलाका है, इन दोनों के इर्द गिर्द दीवारें हैं वो बता दीजिए। अब लोअर टाउन के फीचर्स बता दीजिए, क्या grid pattern of streets, grid pattern of streets है ना। फिर सर, फिर हमने बता दिया, क्या बता दिया कि सर बेक्ड ब्रिक्स का इस्तेमाल हो रहा है, standardised ratio, baked bricks, standardised ratio, standard standardised ratio, drainage system, well proper managed drainage system, right. उसके अलावा sir concern for privacy, washrooms, wells, बताया आपने, राइट सर। ये आठ पॉइंट हो गए। हर एक पॉइंट को मेंशन करते हुए चलिए पॉइंट वाइज लिखिए, क्योंकि आपके टीचर को दिखना चाहिए वो। और जहां आपको लग रहा है डायग्राम बना सकते हैं, स्कीमेटिक बना सकते हैं, बनाइए, है ना। अब ऐसा भी कर सकते हैं कि भाई आपने पहले क्या किया, अर्बन फीचर्स और एक सर्कल बनाया। ध्यान से सुनना, जैसे सपोज मैं इसको लिखने से पहले क्या करूंगा, मैंने इसको लिखा इस तरीके से अर्बन फीचर्स, मैंने क्या किया, इसके इर्द गिर्द ऐसा सर्कल बनाया। अब मैं ऐसे इससे निकाल के फीचर्स लिख दूंगा, इसके इर्द गिर्द मैंने फीचर्स लिख दिए भाई, बेक्ड ब्रिक्स, ड्रेनेज, है ना। उसके अलावा सर रोड्स, वॉशरूम्स, ठीक है। उसके अलावा सर, उसके अलावा sir lower town, upper town हमने बता दिया, concern for privacy, concern for privacy, wells, washrooms के जुड़े हुए सारी चीजें आपने क्या की, ऐसे शॉर्ट में उनको पहले दिखा दी कि अर्बन फीचर्स क्या क्या थे। फिर आपने क्या किया, अर्बन फीचर्स को यहां पे एक्सप्लेन कर दिया। लास्ट में आपने क्या किया, कंक्लूजन लिख दिया। कंक्लूजन में क्या आपके ओपिनियन कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का अर्बन फीचर क्या था, कैसे था, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, क्या क्या चीजें थी जो उसे लिटरली अर्बन बनाती हैं। I hope you are getting my point. तीन मार्क्स के लिए तीन पॉइंट्स मेन बॉडी में, आठ मार्क्स के लिए आठ पॉइंट्स मेन बॉडी में और प्लस कंक्लूजन। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं आंसर लिखते टाइम। आपका आंसर हमेशा तीन पार्ट्स में रहेगा, introduction, main body, conclusion, for three marks, five marks, eight marks, है ना। अपन ऐसे कर लेते हैं इसको। थ्री मार्क्स के लिए two lines, three points, two lines, सात सात लाइन हो गई। पांच मार्क्स के लिए sir again two to three lines, five lines, five points, answer हमेशा पॉइंट में होगा, टू लाइंस या थ्री लाइंस कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है, टू या थ्री लाइंस। ऐसा काउंट नहीं करना है, बट एक आइडिया रहना चाहिए वर्ड लिमिट, क्योंकि आपको टाइम भी मैनेज करना है आंसर लिखते लिखते। आठ मार्क्स के लिए सर थ्री टू फोर लाइंस का इंट्रोडक्शन लिखेंगे, एट पॉइंट्स का आप मेन बॉडी को एक्सप्लेन करेंगे और लगभग थ्री टू फोर लाइंस का आप कंक्लूजन लिखेंगे। हो गया, वर्ड लिमिट भी सेट हो गई, आपने आंसर भी बढ़िया से लिख दिया और ट्रस्ट मी इस आंसर पे आपके मार्क्स अगर कोई मिस्टेक नहीं है आपके कंटेंट में कोई नहीं काट सकता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं, अब जब भी आप आंसर लिखें ऐसे ही लिखना है। क्या सर, इसी स्टैंडर्ड फॉर्मेट का इस्तेमाल करना है। Trust me everywhere even in civil services examination इसी आंसर राइटिंग फॉर्मेट का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी चीज, वर्ड लिमिट पे स्टिक करिए, स्टोरी मत लिखिए, एग्जामिनर को मेन पॉइंट्स चाहिए। आप स्टोरी लिखने पे मत जाइए कि सर नहीं हम कहानी बड़ी बड़ी लिख देंगे तो खुश हो जाएगा, नहीं, उसको मेन पॉइंट्स चाहिए। Stick to the word limit, do not write lengthy paragraphs, write in points. हमेशा आंसर को बुलेट पॉइंट्स में ही लिखना है, पैराग्राफ के फॉर्म में नहीं लिखना है। अवॉइड कीजिए पैराग्राफ के फॉर्म में आंसर लिखना। लेबल की पॉइंट्स, की पॉइंट्स जो है उनको लेबल कीजिए, मतलब क्या, जैसे सपोज कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ना उनको हाईलाइट कर दीजिए, मार्क कर दीजिए, अंडरलाइन कर दीजिए, राइट। वेरी इंपॉर्टेंट, जहां कहीं पे भी आपको लग रहा है कि आप डायग्राम्स, फ्लो चार्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ पैराग्राफ्स, कीजिए। आप अगर कहीं पर भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं उसका यूज कीजिए, राइट। जैसे हम यहां पर वेट्स की बात कर रहे थे ना, मैं यहां पर बताता हूं, जैसे हम वेट्स की बात कर रहे थे, ठीक है। अब भाई वेट्स का यूज, यूज ऑफ वेट्स आपने किया और स्कीमेटिक बना दिया, डायग्राम बना के आपने पांच पॉइंट लिख दिए। Don't you think it seems more good? Schematics का यूज कीजिए, फ्लो चार्ट्स का यूज कीजिए, शॉर्ट नोट्स का इस्तेमाल कीजिए, राइट। जितना ज्यादा आप उसको इजी और सिंपल बना सकते हैं उतने अच्छे नंबर मिलेंगे आपको। यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना है हमको कि भर भर के लिख दिया प्रॉपरली, मतलब ऐसा भी नहीं कि बहुत स्पेस यूटिलाइज आपने नहीं किया हुआ और बहुत ज्यादा क्रैम्प करके भी लिख दिया है, नजदीक में लिखिए। फ्लो चार्ट्स और डायग्राम्स का इस्तेमाल कीजिए। अगेन आई एम टेलिंग कि भाई फीचर्स के बारे में बात हुई, आप फीचर्स को पहले समझा दो शॉर्ट में लिख के, राइट। आप उसको शॉर्ट में फ्लो चार्ट के फॉर्म में कि भाई अर्बन फीचर्स, मैंने अभी बताया ना अर्बन फीचर्स, आप कैसे भी वो फ्लो चार्ट स्कीमेटिक्स बना सकते हैं। अर्बन फीचर्स आपने सपोज ऐसे करके लिख दिया वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, आपने ऐसे पहले दिखा दिया, अब बाद में आपने उसको पॉइंट वाइज एक्सप्लेन कर दिया। अगर मैं बताऊं वेट्स एंड मेजर्स के बारे में लिख रहे हैं, ठीक है, वेट्स एंड मेजर्स, तो आपने वेट्स एंड मेजर्स के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख दिए कि भाई किस स्टोन के बने हैं, किस शेप के हैं, कैसे हैं, किस मतलब किस तरीके का यूज हो रहे हैं। आपने छह पॉइंट्स लिख दिए शॉर्ट शॉर्ट में। अब अगर सपोज एग्जामिनर के पास टाइम नहीं भी आपका पूरा आंसर चेक करने के लिए, तो उसने एटलीस्ट देख लिया कि आपको आता है। Use these schematics, diagrams and flow charts, please, that will definitely help you a lot. वो आपके एग्जाम को या आपकी कॉपी को एनहांस करने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। तो आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए। अगर यहाँ पर कोई भी डाउट होगा do let me know in the comments. Answer writing, और देखिए ये चीज एक बार में नहीं आएगी, प्रैक्टिस करते करते यू विल बी परफेक्ट। तो आज से शुरू कर दीजिए वो प्रैक्टिस करना, ठीक है। प्रैक्टिस करते चलिए, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, देखते हुए चलिए। Once you will start doing the practice, आप धीरे धीरे करके सीख जाएंगे। ट्रस्ट मी, आपके board exams में आपके अच्छे नंबर आने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। Fine, so that's all for today's video. बाकी आपका कोई भी कंसर्न हो या आपको लगता है कि कोई और डाउट है जिसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए, please let me know in the comments. Thank you very much people, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।